नमस्कार मैं हूँ आनंद कुमार स्वागत है आप सभी लोगों का कॉंपेटिशन कम्यूनिटी में कॉंपेटिशन कम्यूनिटी का खास CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर अधारिक मोबाइल कोर्स लॉंच हो चुका है इस मोबाइल कोर्स के माद्यम से आप देश के किसी भी कोने में बैट कर कहीं से भी CGPSC या फिर व्यापम की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं भारतीय अर्थ्विवस्ता और मारत की बुगोल में क्या है कुछ खास सुनिये अगास सर से. जिसके साहता से आप पुछे जाने वाले सारी प्रस्णों को असानी से सॉल कर पाएंगे. नमस्कार दोस्तों, Competition Community के Mobile Course में आपका स्वागत है और मैं हूँ आगास सिंग. इंडियान Economy Video Lecture Series का या अगला वीडियो है और अभी तक के वीडियो में हमने क्या चीज़े देखी हैं जरा उसका एक संचिप्त विवरन देख लेते हैं. हमने राश्ट्री आए की शुरुवात कर ली और हमने ये जाना कि राश्ट्री आए नागरिकों की आए की संबंदित अवधार्णा है. और इसे फिर हमने विविन दिश्ट्री कोंड से देखना प्रागर्म गिया जिसमें हमने सबसे पहले जीडिपी की डेफिनिशन और उसके इंपोर्टेंस को समझा और उसके बाद हमने ये देखा कि जीडिपी की अपनी एक अलग महतवता है तो जरूर लेकिन नागरिकों क की आए का शुद्धतम रूप नहीं है जीडिपी के प्राप्त मौद्रिक मुले निवासियों की आए को दर्शाता है नागरिकों की आए को जानने के लिए हमने दूसरे दिश्टिकोंड का सहारा लिया और हमने जीडिपी देगा और हमने ये देखा कि भारत के परपेक्ष में और भारत जैसे अन्य विकास शिल देशों के परपेश में जीडिपी से कम होती है क्योंकि ऐसे राष्ट्रों की विदेशों से होने वाली नीवल आये रिनात्माख होती है नेगेटिव वैल्यू में हमको ये नेट फ्रेक्टर इंकम फ्रम अबरॉड प्राप्त होता है और उसके बाद GNP किसमाप्त करने के बाद हम पहुंचे NNP पर नागरिकों की शुद्धतम आये जानने के लिए और हमने देखा कि NNP नागरिकों की शुद्धतम आये दर्शाता है लेकिन प्रतिवक्ति आये का सहरा लेते हुए हमने ये जाना कि किसी भी देश की आर्थि कितनी आय हुई है ये दर्शाता है और फिर उसी आय के अधार पर हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि किसी भी राश के नागरी की जीवन की शैली या फिर जीवन इस तर कितना बहतर है और कितना बहतर हो सकता है। प्रतिवक्ति आय समझने के बाद हम यहाँ पर आज इस वीडियो के माध्यम से नाशनल इंकम के कुछ ब्रॉड कंसेट पर जाएंगे। जब हमने वो फ्लो चार्ट देखा था जिसमें हमने विशियस साइकल और वर्च्योस साइकल की चर्चा की थी तो हमने यह देखा था कि राश्री आय कुछ और अवधानाओं से जुड़ा होता है। राश्री आय पर आज हम मुद्राइस्विति के प्रभाव को देखने वाले हैं। ठीक उसी प्रकार अगले वीडियो में हम राजकुशी निती का प्रभाव भी देखेंगे। तो अगर हम इस टॉपिक पर बात करें कि आज हम क्या देखने वाले हैं तो इस पर्ष्ट शब्दों में कहा जाएं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम GDP की मौद्रिक मुल्य प्रशलित भाव और GDP की मौद्रिक मुल्य इस्थीर भाव में होना और इस्थीर भाव में होने क क्या तातपर यह होता है इस चीज़ पर हम चर्जा करेंगे तो चलिए यहां तक पहुँचने से पहले सबसे पहले तो हम इस शब्द की ही बारे में थोड़ी से जानकारी प्राप्त कर लें जिसके बारे में मैंने अभी आपको कहा अब शब्द है मुद्रा इस्थी इंफल से तो चलिए शुरुवात करते हैं कि यह मुद्रा इस्थी और नैशनल इंकम के साथ में इसका जो कनेक्शन बैठता है वो कैसे है और क्या है तो सबसे पहले तो हम इस शब्द का ही अर्थ समझें इंफलेशन यह मुद्रा इस्थी का क्या तात पर है मुद्रा इस्थी को परिभाशित किया जाता है कि मुद्रा की क्रयशक्ती में गिरावट होना क्रयशक्ती इंगलिश में इसे पर्चेजिंग पावर कहेंगे क्राइशक्ति में गिरावाट होना या फिर आप ये कह दें कि वस्तूओं की कीमत में व्रिद्धी होना या फिर प्राइज राइज होना ये दोनों ही चीज़ को आप एक साथ कह देंगे मुद्रा इस्विती के परिभाशा पर्चेजिंग पावर कम हो जाना क्राइशक्ति कम हो जाना बस्तों की कीमत में व्रिद्धी हो जाना मुद्रा इस्विती कहलाता है अब हम ये देखते हैं कि मुद्रा इस्विती के इस परिभाशा के बाद अभी हम उस टॉपिक पर नहीं जा रहे हैं क्या किसी अर्थ विवस्ता में ये मुद्रा इस्विती हमेशा होता है, असान शब्दों में कहा जाए, तो क्या हमेशा क्राइशक्ती गिरते रहती है और वस्तों की किमत बढ़ते रहती है, हमेशा कहने से तात्परे मेरा एक दिर गवदी होगा, अर्थाद 20-30 साल की दिर गवदी की बात कर रहे हैं, हम 2-4 मेने की बात नहीं कर रहे हैं, हमेशा होगा का जवाब अगर देखा जाए, तो हाँ, ऐसा हमेशा होता है, एक दिर गवदी में हमेशा क्राइशक्ती रुपए की गिरते रहती है, और वस्तों की कीमत बढ़ते रहती है, कभी भी आप मुद्रा इस्विती शब्द को महगाई शब्द से कन्फियूज ना करें, इन दोनों में अंतर होता है, किस प्रकार का अंतर होता है, जरह हम समझते हैं, देखते हैं, जैसे एक वस्तों पर बात की, जैसे अभी चर्चा में हैं प्याज, प्याज की कीमत आज जादा है, तो आप कहा रहें, प्याज महगा हो गया, कल की डेट में इसकी कीमत कम हो जाएगी, तो आप कह देंगे कि ये सस्ता हो गया, ठीक उसी प्रकार कोई और प्रोटक्ट ले लें, जैसे मान लेते हैं, आप रेफरिजरेटर ले लें, और मान लेते हैं कि आज इसकी कीमत थोड़ी से तुलनात्मा गरूप से गिर गई है, आटो मुबाइल का एक्जामपल ले लेते हैं, तुलनात्मा गरूप से मान लेते हैं, इसकी भी प्राइस गिर गई है, फिर आप mobile phones का example ले ले तो मान लेते हैं कि इसकी जो price है वो बढ़ गई है ठीक उसी प्रकार आप मान ले कि कुछ laptop का example ले ले तो इसकी भी price बढ़ गई है तो जब आप किसी एक particular product के बारे में गहें किसी एक single entity की कीमत पर बढ़ने और घटने की बात करें तो वो महंगाई दर्शाता है लेकिन जब आप अर्थविस्ता के समस्त वस्तू की जो मुद्रिक मुल्ले हुई है उसके resultant की बात करें और अगर वो इस तरीके से दिखें अर्थात जब हमने सब के किमतों को जोड़ दिया और सारे इस बास्केट की अगर हम value देख रहे हैं money value देख रहे हैं ये अगर हमें बढ़ता हुआ दिखें तो आप इसे कहेंगे मुद्राइस्विस्ता की अर्थात महंगाई जो है वो सिर्फ एक single entity या फिर उसकी जो परिभाशा या उसका जो छेत्र होता है बहुत ही संकिर्ण होता है लेकिन मुद्राइस्विती एक व्यापक अवधारणा को cover करता है एक अर्थविवस्ता लेवल तकी बात यहां पर हो रही होती है तो अर्थात ये कहा जाए कि महंगाई किसी एक वस्तो की बात है मुद्राइस्विती अर्थविवस्ता की और मुद्राइस्विती हमेशा बढ़ता ही रहता है बढ़ने की जो दर है वो कम जादा हो सकती है कभी बढ़ने की दर 6 प्रतिशत हो सकती है कभी बढ़ने की दर 3 प्रतिशत हो सकती है तो आप पहले एक्जामपल और दूसरे एक्जामपल के अधार पर समझ सकते हैं कि बुद्राई स्वीती की दर अब गिर गई है, 6 से गिर कर 3 हो गई है लेकिन बढ़ेगी जरूर सिदे तोर पर एक असान भाषा में आप समझ सकते हैं कि मान लेते हैं कि आप एक मोटर साइकल चला रहे हैं मोटर साइकल चलाते हुए आप क्या होगा एक पर्टिकुलर डिरेक्शन में चल रहे हैं तो आप उसके तरफ उस डिरेक्शन की और बढ़तो रहे हैं लेकिन बढ़ने की गती कम जादा हो सकती है कभी आप 80 km पती गंटे की रफ्तार से बढ़ रहे होंगे कभी आप 40 km पती गंटे की रफ्तार से बढ़ रहे होंगे तो आप बढ़तो रहे हैं लेकिन बढ़ने की दर आपकी कम हो जा रही है ठीक उसी प्रकार मुद्राइस फिती होता तो रहता है price of product बढ़ते रहती है और crash शक्ती गिरते रहती है बढ़ने की दर उपर नीचे हो सकती है तो हम यहाँ पर इस conclusion तक तो पहुँचें कि मुद्रा इस फिती हमेशा होते रहती है लेकिन मन में ये सवाल आ रहा है कि हम ये conclusion निगाले कैसे कि हमेशा price बढ़ते कैसे रहती है की बात करें मांग की बात करें तो हम अपने flow chart का इस्तमाल कर लेते हैं अगर market में demand है तो हमने क्या देखा कि उत्पादन होता है production होता है लेकिन demand होता है तो वस्तू की कीमत भी बढ़ती है जिस चीज की demand होगी उसकी price बढ़ते रहेगी तो demand से production भी होगा और production से inflation भी होगा लेकिन production से अगली चीज हमको क्या पता है कि लोगों की रोजगार होती है और लोगों की आए भी बढ़ते रहती है और अगर आए हुआ आए बढ़ी तो फिर से बाजार में demand बढ़ता रहता है तो एक प्रकार से ये cycle रूप धारण कर लेता है अर्थात लोगों की आए भी बढ़ते रहती है और वस्तू की कीमत भी बढ़ते रहती है आप इसे इस तरीके से भी देख सकते हैं कि समानी रूप से आज से 30-35 साल पहले अगर हमारी पहली की जनरेशन हो या फिर हम अपने पैरेंट की एक्जामपल ले सकते हैं आज से 1980 के दशक पर अगर मैं अपना व्यक्तिकात उधार लूँ तो मेरे पिता जी की सेलरी मासिक सेलरी जो थी वो मादर 1500 रुपए थी लेकिन उस समय भी हम गरीब नहीं कहलाते थे क्योंकि उस समय वस्तू की कीमत भी बहुत कम होती थी जो चीजा आज 200 रुपए में मिल रही है उस समय वो 20 रुपए की मिलती थी लेकिन समय के सांस साथ इस साइकल के अधार पर पिता जी की सेलरी भी बढ़कर आज 50,000 के आसपास हो गई है और जो 20 रुपए की वस्तू मिलती थी वो भी 200 रुपए हो गई अर्धाज अगर केस वन देखें तो जब पिता जी की सेलरी मातर 1500 रुपए थी तब प्रोड़ट की प्राइस 20 रुपए थी लेकिन जब ये 50,000 सेलरी हो गई है तो प्रोड़ट की प्राइस भी कितनी हो गई है 200 इस वेवहारीक उधारण के अधार पर आप समझ सकते हैं कि आए बढ़ते रहती है और वस्तू की कीमत भी बढ़ते रहती है क्योंकि इन दोनों के बढ़ने के पीछे का कारण समान है और वह है डिमांड और प्रोड़क्शन किसी एक साल पर ऐसे अपवाद हो सकते हैं हो सकते हैं कि जैसे कि अगर आप 2008-2009 की बात करें तो आप देख सकते हैं कि दिमांड मार्केट में थोड़ी सी स्लो हो गई थी नेगेटिव नहीं हुई थी स्लो हो गई थी अर्थात जितना ज़्यादा डिमांड था उतना ना हो अगर डिमांड थोड़ी सी कम हो गई थी तो आप देख सकते हैं कि उस समय आएकी और मुद्राइस्विती जो दर है वो भी इसी प्रकार से proportionally impact होते हैं लेकिं दिरगवदी पर आपको ये देखने को मिलेगा कि जैसे बहुत पहले किसी वस्तू की किमत कम थी आज उसकी बढ़ गई लेकिन लोगों की आए भी कम थी और वो भी बढ़ गई ये सारी चीज मुद्राइस्विती के अवधारना से प्रत्यक्षरुप से ज प्रप्रोस्ट्नल का रिलेशन होता है ध्यान रखिएगा मैंने यहाँ पर इन्फलेशन के समस्ट यहाँ पर आपको की बात नहीं कि एक पर्टिकलर लिमिट तक इंकम और इंफलेशन दोनों डारेक्टी प्रपोर्पोवर्शनाल होते हैं जब तक वो inflation की दर healthy inflation की rate ना कहला है inflation से संबंदित ये तीन चीज़ों समझने के बाद हम एक conclusion box बनाते हैं और अभी तक हमने क्या समझा उसे हम sinopsis के form में लिख देते हैं हमने अभी तक ये देखा ये conclusion box हुआ हमने देखा कि मुद्राइस फिती या inflation क्या होता है तो हमने निकाला कि price बढ़ते जाना या फिर जो मुद्रा है उसकी purchasing power क्रेश शक्ती का गिरते जाना एक ये हमने जाना दूसरा हमने जाना कि ये हमेशा होता है क्या तो हमने जवाब निकाला हाँ अगला जो यहाँ पर प्रश्न था कि ऐसा क्यों होता है तो हमने निकाला कि लोगों की आय और एक particular limit तक का inflation दोनों directly proportional होता है ध्यान रखेगा यहाँ पर आप बलकी की star बना दे कि inflation की rate को आप एक particular limit तक के ही संबन में ये relation कह रहे होंगे जब हमने ये सारी चीज समझ ली तब हमारे दिमाग में ये आना चाहिए कि हम राश्री आय में इसे कैसे जोड़ने वाले है तो हमने अभी तक प्रतिवक्ति आय समझा था हमने देखा था कि प्रतिवक्ति आय बढ़ाते जाएंगे तो लोगों की जीवन स्तर बढ़ता जाएगा प्रतिवेक्ति आय बढ़ता जाना अर्थाद समाज में विश्मताओं को कम करते जाना आर्थिक विश्मता कर्म करते हुए समाजिक विश्मता अपने आप ही कम होने लग जाती है इसे समझने के बाद अब हम एक एक्जामपल का उपियोग करते है मान लेते हैं कि किसी एक वर्ष पर प्रतिवेक्ति आय पांच जार रुपए प्राप्त होता है और ठीक उसी समय किसी एक वस्तू की कीमत मान लेते हैं कि एक फोन की कीमत भी पांच जार रुपए देखने को मिलती है अब आपने क्या किया कुछ ऐसे योजनाय लाएं और योजनाय लाने के बाद आपने देखा कि प्रतिवेक्ति आये पर आपने 10 प्रतिशत का विद्धी कर दिया अर्धाद प्रतिवेक्ति आये 5500 बढ़ गया और सिर्फ इतना देखते हुए अगर आप ये अंदाजा लगा लेते हैं अभी तक के क्लास के आधार पर कि प्रतिवेक्ति आये बढ़ गया है 10 प्रतिशत अर्धाद लोग भी अमीर हो गये हैं 10 प्रतिशत लेकिन लोगों की अमीरी की जब हम बात करें अमीरी का अर्ध होता है क्रैशक्ति का बढ़ जाना सिर्फ मात्रात्मक व्रिद्धी क्या लोगों की क्रैशक्ति बढ़ती हुई दर्शाएगी क्या मातरात्मक वृद्धी लोगों के जीवन के इस तर पर वृद्धी दर्शाएगी तो चरह हम उसको समझते हैं स्वैम रुपए की या मुद्रा की जो ये मातरात्मक वृद्धी हुई है ये क्रायशक्ती को नहीं दर्शाती हैं कि प्रतिवक्ति आये में 10% की मात्रात्मक वृद्धी हुई तो है लेकिन क्या वस्तू भी उतने में ही मिल रही है मान लेते हैं हम केस वन यहां पर ले लेते हैं और केस वन पर हम यह कहते हैं कि वस्तू की कीमत में कोई वृद्धी नहीं हुई है इस समय अभी भी सोफा जो है वो 5000 रुपए का मिल रहा है तो आप यहां पर यह कह सकते हैं कि मातरात्मक विद्धी भी 10% बढ़ी है और क्रेश शक्ती भी 10% बढ़ी है अर्थात वेक्ती पहले एक फोन खरीद पाता था और अभी भी एक फोन खरीद पाने के बाद उसके 500 रुपए की राशी और शे फोन की कीमत भी 5% बढ़ गई है तो आप क्या कहेंगे कि आये में 10% की मातरात्मक विद्धी है लेकिन क्रेश शक्ती में 5% बढ़ी है क्यों क्योंकि पहले एक फोन खरीदता था अब एक फोन खरीद पाता है और उस फोन को खरीदने के बाद उसके पास 2500 रुपए की राश प्रतिशत बढ़ी और अगर आप केस 3 ले लेते हैं और केस 3 में मान लेते हैं कि फोन की भी जो कीमत है वो भी उतनी ही बढ़ गई जितनी मातरात्मक विद्धी हुई थी तो आप क्या कहेंगे लोगों की आये में 10% की मातरात्मक विद्धी हुई है लेकिन क्रेश शक्ती म इक फोन के ङटेपा था अभी भी व्यक्ति एक फोनी गड़ीद पा रहा है तो लोगों की जो आये हैं उसकी मात्रात्मक वृद्धी उसकी क्रैश अक्ति के वृद्धी को देखने के लिए वस्तू की कीमत पर वृद्धी हुई है या नहीं हुई है या सीधे तोर पर कहें मुद्रा इस्विती की क्या दर है इसे भी देखना जरूरी है जब तक हम उसे नहीं देखेंगे तब तक हम लोगों की क्रशक्ती में विद्धी उनके जीवन के इस तरफ विद्धी इसका अनुमान नहीं लगा पाएंगे और सिर्फ मातरात्मक विद्धी देखकर हम किसी भी प्रकार के निश्कर्स पर नहीं पहुँचेंगे कि लोगों की क्रशक्ती बढ़ गई है या नहीं बढ़ी है अगर आप इसका एक नेगेटिव एक्जामपल देखें और आप देख लेते हैं कि केस 4 और यहां पर आप देख लेते हैं कि वस्तू की कीमत 15% बढ़ गई अर्थात अब वो जो फोन जो है वो भी खरिदने लाइक वो वेक्टी नहीं रहा गया पहले एक फोन तो कम से कम खरिद पाता था अब वो फोन भी नहीं खरिद पाया मातरात्मा व्रिद्धी हुई तो है लेकिन क्रय शक्ती में व्रिद्धी नहीं गिरावट हुई है तो अगर आप इन सारे कंसेप्ट को एक इक्वेशन पर लिखें तो इक्वेशन कुछ इस प्रकार से आमें दिखेगा लोगों की पर्चेजिंग पावर पर व्रिद्धी या आप इसी को कह दें रियल इंकम या इसे ही आप हिंदी में कह दें वास्तविक आयमें व्रिद्धी तो इन सारे चीजों को आप कैसे निकालेंगे कि जो भी यहाँ पर नॉमिनल ग्रोथ हुई है उसमें से मुद्राइश स्विती को दर को निकालना पड़ेगा जैसे कि अगर आप केस वन की बात करें तो नॉमिनल ग्रोथ 10% ती और मुद्राइश स्विती की दर 0% ती तो रियल इंकम जो यहाँ पर आई केस वन पर वो भी 10% आई और इसे ही मैंने केस वन पर क्या कहा था कि जितनी मात्रा में व्रिद्धी हुई है उतनी ही क्रैश स्विती में व्रिद्धी हुई है क्योंकि वस्तों की कीमत में कोई भी इजाफा हमको देखने को नहीं मिला है लेकिन अगर आप केस टू की बात करें तो केस टू पे जो मात्रात्मा व्रिद्धी हुई है और मुद्रई स्विती की दर 5% हुई है तो आप यहाँ पर निकाल सकते हैं केस 2 के लिए 5% अगर आप केस 3 की बात करें और यहाँ पर मुद्रई स्विती की दर भी 10% है तो क्रेश रक्ती में कोई भी जाफा नहीं हुआ है और जो 4th केस होगा उसमें तो माइनस 5% हो गया है अर्थात क्रेश रक्ती बड़ी नहीं इस्थिर भी नहीं रही बलकि गिर गई तो इन सारे चीज़ों के कंसेप्ट के बाद कॉंक्लूजन बॉक्स पर एक और चीज़ जोड़ लेते हैं कि रियल इंकम अर्थात क्या लोगों की आय में वास्तविक वृद्धी का अर्थ क्या होता है तो होता है जो नॉमिनल ग्रोथ होगा उसमें से मुद्रा इस्विती की दर को माइनस कर देना चाहिए तब जाके वास्तविक आय या वास्तविक आय में वृद्धी हमको प्राप्त होगी तो सिर्फ प्रतिवेक्टी आय जान लेने से या सिर्फ प्रतिवेक्टी आय की मातरात्मक विद्धी को जान लेने से आप इस निशकर्स पर नहीं पहुँचेंगे कि लोगों के जीवन के इस तर भी बहतर हो रहा है आपको इस निशकर्स में पहुँचने के लिए मुद्रा इस्विती की दर से उस मात्रात्मक विद्धी की दर को तुलना करके देखना होगा क्या वाकई में लोगों की आय या क्राइश शक्ति या उनकी अमीरी या उनके जीवन के इस्तर पर कोई विद्धी हुई है या नहीं अभी तक के कॉंक्लूजन बॉक्स पे लिखे हुए शब्दों के आदार पर हमने ये जान लिया कि अगर लोगों की वास्तवी आय की जानकारी चाहिए तो मात्रात्मक विद्धी पे मुद्रा इस्विती के प्रभाव को देखना होगा अगला हम इस्तमाल देखते हैं मुद्रा इस्विती का राश्रिया में क्या होता है अगला इस्तमाल होता है किसी भी एक निर्धारित वर्ष से वर्तमान के वर्ष की आर्थिक इस्थिती पर व्रिद्धी हुई है या नहीं हुई है ये जान निकले या फिर कह दें तुलना है मान लो तीन मारकर तीन मारकर का उत्पादा नूट है इस समय प्रती मारकर की जो कीमत है मान लेते हैं दस रुपए पर मारकर तो जीडिपी अगर हम निकाले 2011-12 की तो हमें प्राप्थ होती है 30 रुपए आपने डेफिनिशन में कहा भी था एक निर्धारिश शमय अवधी पर उत्पादी सभी अंतीम वस्तूओं सेवाओं के मौदरिक मुल्य को हम उस भगलिक शेद्रग्या सकल गरिलो उत्पाद कहते हैं मान लेते हैं वर्तमान में आकर 2019-2020 का वित्ती वर्ष है और इस समय उत्पादन जो है मान लेते हैं कि दो मारकर का हुआ है लेकिन वस्तूओं की जो कीमत है वो बढ़ गई होगी क्योंकि हमने देखा कि मुद्रा इस्विती हमेशा होती है और वस्तूओं की कीमत 15 रुपए पर मारकर मान लेते हैं हो इस समय सिर्फ GDP अगर आप देखें तो 30 रुपए अभी भी दिखता है डेफिनेशन के अधार पर तो अगर आप अपने आपको मुद्रा इस्विती के प्रभाव से अलग रखें उसकी जानकारी से अलग रखें तो GDP दोनों ही समय पर हमें समान दिख रही है सिर्फ डेफिन तक के ग्यान रखने के अधार पर आप ये कह सकते हैं कि 2011-12 और 2019-20 की जो इस्थिती थी वो समान थी लेकिन हमें यहाँ पर बोर्ड में सिधे तोर पर दीख रहा है कि इस्थिती समान नहीं है बलकि उत्पादन क्या हुआ है गिरा हुआ है लेकिन ये समान इस्थिती पूल पर क्यों दिख रही है तो वह दिख रही है मुद्रा इस्थिती के कारण तो अगर हमें 2011-12 से 2019-20 को कंपेर करना है और इस तरीके से कंपेर करें तो हमें जो हैं बहुत ही गलत निश्कर्ष प्राप्थ होगा इस सही निश्कर्ष में पहुंचने के लिए हमें मुद् हैं GDP प्रशलिदबाउं इंग्लिश में आप इसे क्या कह देंगे GDP at current prices इसका ये अर्थ है कि जितने भी वस्तु और सिवाओं का उत्पादन हुआ है वर्तमान वर्ष में इसकी जो मौद्रिक मुल है वो वाली मौद्रिक मुल लिलो जो अभी प्रशलन में है या फिर जो current year पर चल रही है तो current year पर जो मौद्रिक मुल है वो 15 दिख रही है तो आप price कौन से निकाल लें कौन सा जो current year पर price है तो इस अधार से अगर 19-20 के लिए आप GDP at current price निकाले तो आपको दिखेगा कि दो marker है वो quantity और 15 रुपए है current price और GDP current price हमको मिल रहा है 2019-20 के लिए 30 लेकिन यह तो हो गया current price यहां तक चीजे समझ में आगे तो फिर यह constant price क्या होता है और constant price निकाला ही क्यों जाता है उसका प्रभाव क्या पड़ता है तो जबर हम देखते हैं कि GDP constant price या फिर GDP स्थिर भाव में कहने का अर्थ क्या होता है इसका अर्थ यह होता है कि जितने भ का जो कीमत है उसको constant लेना है ध्यान रखिएगा कि जब भी आप किसी भी चीज़ को दूसरे चीज़ से compare करते हैं तो compare करने का जो base होगा जो अधार होगा वो same होगा बिना same comparison के आप किसी की भी तुलना नहीं कर सकते हैं for example अगर मेरी height की तुलना किसी और वेक्ति की height की खडा हूँ और कोई दूसरा वेक्ति वो table पर खड़ा है और मैं जमीन पर हूँ तब अगर हमारी height measurement की जाएगी तो हम दोनों की height में जो अंतर दिखेगा वो गलत होगा हम दोनों को compare करने के लिए हम दोनों की height को compare करने केга यह दोनों को या तो जमीन पर खड़ा होना पड और वो base क्या है monetary value constant यह यह मान ले कि 2011-12 में जो मौद्रिक मूले थी वो 2019-2020 तक में constant रही इस अधार पर GDP वर्तमान वर्ष के लिए क्या निकलने वाली है तो quantity थी यहाँ पर दो मारकर की और constant price आप इस समय का ले रहे हैं क्योंकि आप 2011-12 को base लिया आपने और इस समय आपकी मौद्रिक मूल आती है 10 रुपए तो अब जो यहाँ पर GDP आई है यह आई है 20 रुपए इस तिरभाव में आपने देखा 2019-2020 के लिए GDP current price 30 रुपए GDP constant price 20 रुपए अब इस GDP constant price को हम अगर तुलना करें इस साल से क्योंकि आपने क्या किया है मौद्रिक मूले 2011-12 के लिया है तो GDP जो 2011-12 का था और GDP constant price जो 2019-20 का था यह सीधे तोर पर compare कर दिया कि 2019-20 की स्थिदी नगरात्माख है तुलनात्माग ग्रुप से 2011-12 के तो यह comparison आपने जो किया तो आप पांचवे बॉक्स पर पहुंच जाएं कि इस GDP इस्थिर भाव और प्रश्रीद भाव के अधार पर आप comparison कर सकते हैं अपने आर्थिक बृद्धी में कुछ हुआ है समान है या गिर गया है तो यह हुआ GDP प्रश्रीद भाव और फिर समझ लेते हैं GDP प्रश्रीद भाव जो मात्रा आपने लिया उत्पादों का वस्तों सेवाओं का वो क्यों है और जब आपने प्रश्रीद भाव कहा तो वो मौद्रिक मुले लेना है जो वर्ष में प्रशलन में है current year पर है तो आपने constant लिया और आपको स्थिर भाव में 20 आया और इसके आधार पर आपने comparison कर लिया पिछले साल की तुलना पर ये तो हो गई चीज़े comparison करने की लेकिन इस real income तक हम इस current price और constant price तक कैसे पहुँचेंगे जरा इसकी हम बात कर लेते हैं GDP प्रश्रीद भाव और GDP स्थिर भ इसे हम real income तक कैसे पहुँचे तो जरा हम समझते हैं GDP current price क्या था तो हमने देखा कि जितने भी वस्तू और सेमाओं का उत्पादन हुआ है और जो वर्तमान वर्श पर या current year पर या प्रशलन पर जो मौदरिक मुले है उसके अधार पर निकाला गया GDP जो की 30 रुपे आ रहा और आपने देखा कि GDP इस थीर भाव पर 20 रुपे आया इस 30 रुपे की GDP current price और ये constant price पर अंतर किसने बनाया वो बनाया मुद्रा इस फिती ने जो की थी 50% 15 रुपे और आपने देखा 10 रुपे तो 10 रुपे 15 रुपे पर 50% का इजाफा हो चुका है तो अगर GDP current price पर आप ज current price की आदार पर वो प्रतिवेक्ति आए भी current price पर होगी और जो constant price की capital income आएगी वो भी constant price पर होगी और अगर आप real income पर देखें तो current price की जो भी वृद्धी दर होगी उसमें से जब आपने inflation को हटाया तो आपको प्रतिवेक्ति आए constant price ये स्थिर भाव प्राक्त होगी ये कुछ इसी प्रकार से मिलता जुलता ये फोर्थ हमारा एक्वेशन है नॉमिनल ग्रोथ माइनस इंफलेशन हमारा आता है रियल इंकम तो इसे ही आप कह रहे हैं नॉमिनल ग्रोथ नॉमिनल ग्रोथ या मातरात्मा वृद्धी का अर्थ क्या हो गया प्रती व्यक्ति आये प्रशलित भाव में व्रिद्धी इसे आप कह रहे हैं रियल ग्रोथ और रियल ग्रोथ का क्या असा हो गया वास्तिविक व्रिद्धी का अर्थ हो गया प्रती व्ект आए इस्ठीर भाव में जो भी व्रिद्दी होगी वो रियल ग्रोथ कहलेगी और इन दोनों के बीच में अंदर जो बना रहा है वो है इन्फिलिशन तो सीधे तौर पर आप कहां दें तो क्या होगा प्रतिवेक्ति आये इस्थीर भाव में जो भी वृद्धी होगी वो क्या दर्चाएगी वास्तवीक आये में वृद्धी या फिर रियल इंकम में ग्रोथ तो ये हो गया हमारा प्रश्रेद भाव और इस्थीर भाव की जवरत क्यों पड़ती है तो जब भी आपको ये कह दिया जाए कि भारत को आगामी पांच वर्षों में पांच ट्रिलियन अर्थ विवस्ता बनाने के लिए जो सालाना वृद्धी दर चाहिए वो वास्तवीक वृद्धी दर आठ प्रतिशत चाहिए अर्थाथ इसकी बात हो रही है मतलब रियल ग्रोथ में GDP at constant price में 8% बढ़ते रहना चाहिए और अगर आप देखें तो समानी रूप से मुद्रा इस्विती प्रती वर्ष 4 प्रतिशत बढ़ते रहती है में कितनी मौद्रिक मुल्य है और GDP constant price में कितनी मौद्रिक मुल्य है जब हम GDP current price कहें अर्थाथ उसमें मुद्रा इस्विती भी सम्मिलित है और जब हम GDP इस्थिर भाव कहें अर्थाथ उसमें मुद्रा इस्विती को आपने consider नहीं किया है और ठीक उसी प्रगार हम देखेंगे कि प्रश्रित भाव में वृद्धी दर अभी कितनी है और इस्तीर भाव में वृद्धी दर कितनी है समान एरुप से जब आपको इन दोनों के आधार पर इन दोनों को प्रियोटाइज करके देखना हो कि कौन सा वाला हमें पढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो वह है इस्तीर भाव में पढ़ना और अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन दिये गए नंबर्स पर पॉल भी कर सकते हैं और हाँ इसके लावा आप एक डेट और सेट कीजिए बाइस दिसंबर दोहजार उन्निस इस दिन से लॉंच होने वाला अगर अभी तक आपने हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें दोस्तों तक शेयर करें और हमारी वीडियो को लाइक करें